हेलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम स्कूल की बच्चों का समयर्टिब असेस्मेंट वान और टू अपडेट करेंगे और लाइफ स्टूडेंट प्रोमोशन और टीशी जेनरेट करने वाले हैं तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं आज का वीडियो इसके करने के बाद में दोस्तों हमें यहां पर शार्च करने ना होगा ओसेपा.odisha.gov.in तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने इस पहले आप से रिकुष्ट अगर चैनल पर पहली वार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेलो एकन जरूर प्रेस्ट करें हम हर तरह सब्सक्राइब करके लेटेस्ट टेकनिकाल आटो मॉबाईल से लिटेव वीडियो जो हम प्रेट करते हैं तो इस वेबसिट पर जाने के बाद में आपको अपको होम पेच कुछ इस तरह का नजर आएगा और यहां पर क्लिक कर देने बाद में दोस्तों आपके सामने नेट यूजयर्यम means आपका इस्कूल का u-code और पाश्वर जो दिया गया होगा और पाश्वर डाल देना है और नीचे लीग देना है उसके बाद सेशन करना है एक इस गोटन पे क्लिक कर देना है गोटन पर क्लिक कर देना नेक बाद सबसे पर कर देने और फिर आपका प्राइवेट स्कूल है तो आपका चछीन हो जाएगा तो दोस्तों चलिए आप assessment one पर में क्लिक कर दिया हूं पेज थो रहता है उसके बाद मैं assessment one वाला पेज आ गया है जहां पर दोस्तों आपको आपको अपने class के सारो बंचों का जो list है यहां पर नजर आएगा आपके class selection कर सकते हैं तो मैं 5 class यहां पर दोस्तों आपको अपने सारे बंचों का नाम और डिटेल्स यहां पर नजर आएगा यहां पर कोई बंचों का नाम select करके उसमें जो मार्क है सब में 0000 लिखना है 009 जो मैं पर चड़ा देना आप देख सकते हैं मार्क यहां पर 00 लिख देता हूं सबसे अच्छा यही रहेगा तो दोस्तों एक साथ सारे बच्चों का selection कर ले मेरे यहां पर 23 बच्चे हैं तो मैं यहां पर 33 सिलेक्चन कर लेता हूं नीचे लेकर तो 30 कर लेंगे से 23 स्मा आ जाता है उसके बाद मैं उपर जाके मुझे सिलेक्ट ऑल कर देना है यानि कि मैं जितना भी यहां पर फिलप करूँगा सारे बच्चों का डाटा एक साथ फिलप हो जाएगा यानि कि सभी मैं 0 लिख दने के बाद सेब बटन करूं तो 23 बच्चो करना है ऊपर फूर लाइन तो युट स्टुडों सेडक्शन कर देने के बाद में दोस्तों हमें असेसमेंट पर हमा रहा हैarinतरा वा या अपनेगी लिख देना और यहार रहाला चाट दिलफरेंट होने वाला है जो यहां मैं आपको यहां पर दिखाने वालाओं दोस्तों इसमें भी में थैँषा का वहां है यहां stamps रूरना जो training आす पर हमें पास बाला जो यानि की प्रोमस्टन देना तो पी सबीपे स्लेट करेंगे उसके बाद साइड में देख सकते हैं लिक रहा है पास फ्रॉम हाईयर क्लास तो दोस्तों हम आपका सारी डाटा सेफ हो गया और यहां पर यहां पर प्रोमसन पाच चुके हैं उनका डाटा यहां पर नजर आएगा और यहां पर तो हम जो चर्टिफिकेट पे आफ्लाइन में लिख रहे हैं सबसे उपर स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट लिखा हुआ नजर आता है इसमें बच्चों का शारा डाटा और साथ में टीशी नंबर भी लिखा हुआ होता है तो हम जो चर्टिफिकेट पे आफ्लाइन में हम लिख रहे हैं उसमें यह टीशी नंबर जो हमें डालना होता है उमीदा आपको वीडियो पसना होगा लाइक एंट शेयर करें थैंक्स पर वाचिंग